सरसों की कटाई शुरू हो चुकी है और 15 से 20 दिन के अंदर ही गेहूँ की कटाई भी शुरू हो जाएगी। और किसान साथी अपने यहाँ पर चाहते हैं कि जब वो खरीफ की फसल लगाए, मतलब बाजरा, गंवार या अन्य जो फसलें लगाते हैं वो फसलें लगाएँ, तो उससे पहले का जो समय है उसके अंदर ऐसी फसल का चुनाव किया जाए जिससे अच्छा मुनाफा हो, अच्छे मंडी रेट देखने को मिले और कम से कम उस फसल पर रोगों का प्रकोप हो। इसी के साथ भूमि की उर्वरा क्षमता घटने की बजाय बढ़ जाए। तो किसान साथियों, आज बात करेंगे mung ki kheti के बारे में। mung ki kheti इस प्रकार की खेती है जो कि 60 से 70 दिन में तैयार हो जाती है और किसानों को अच्छा मुनाफा उससे मिल सकता है। तो आज इसके बारे में जानेंगे कि mung ki kheti किसान साथी किस समय कर सकते हैं, कौन-कौन से बीजों का उनको चुनाव करना है और mung ki kheti को किस प्रकार से किया जा सकता है, कौन-कौन सी उसके अंदर खाद डालनी है, कौन-कौन सी बेसल डोज डालनी है और इसी के साथ बात करेंगे उसके अंदर कौन-कौन से रोग लगते हैं और उन रोगों का किस प्रकार से किसान साथी अपने यहाँ पर कौन-कौन सी दवाइयों के साथ इस्तेमाल करके उनका उपचार कर सकते हैं। तो साथियों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बताऊंगा कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अन्य कोई क्यूरी है, अन्य किसी खेती के बारे में आप जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। तो साथियों शुरू करते हैं।
mung ki kheti करने से पहले बात करते हैं mung ki kheti का सही समय क्या है। किसान साथियों, mung ki kheti करने का सही समय होता है फरवरी लास्ट से लेकर अप्रैल मध्य तक। ये एक प्रकार का एक्यूरेट समय है जिस समय अगर अपन मूंग की बुआई करते हैं तो अपन बारिश होने से, जो पहली बारिश होती है उससे पहले अपन मूंग की कटाई करके उसका अच्छा प्रोडक्शन ले सकते हैं। अगर अप्रैल मध्य के बाद अगर आप मूंग की बुआई करते हैं तो आपके यहाँ पर जो पहली बारिश होती है उसके कारण आपकी जो फसल है वो ख़राब हो जाती है, या फिर उसके अंदर जो येलो मोजेक वायरस आता है जो मूंग की फसल के लिए एक घातक रोग होता है उसका प्रकोप हो सकता है, या फिर आपकी फसल जो पकने की अवस्था पर हो और उसके अंदर बारिश की वजह से फसल के अंदर बीजों का अंकुरण देखने को मिल सकता है। तो ये किसानों के लिए एक प्रकार से नुकसान का सौदा हो सकता है। तो आप समय रखिए, अप्रैल लास्ट या अप्रैल मध्य है उसके बाद आप मूंग की बुआई ना करें, वरना फ़ायदे से ज़्यादा उसके अंदर नुकसान हो देखने को मिल सकता है। तो साथियों इस समय मार्च चल रहा है तो एक प्रकार से ये सही समय है मूंग की बुआई करने का, तो आप इस समय अपने यहाँ पर मूंग की बुआई कर सकते हैं। और अब बात करते हैं बीज चुनाव की, बीज सिलेक्शन की, क्योंकि बीज चुनाव मूंग की फसल में बहुत ही इम्पोर्टेंट, बहुत ही अहम भूमिका निभाता है। क्योंकि मूंग के अंदर बहुत सारे रोग लगते हैं, जिस प्रकार से येलो मोजेक वायरस है या फिर बहुत सारे कीट लगते हैं। अब इन कीटों के प्रकोप से इसके अंदर वायरस आता है और इसके कारण मूंग की फसल है लाभ की बजाय आपको नुकसान दे सकती है। और मूंग की जो फसल है वो लगभग 70 से 75 दिन की होती है और ये बहुत ही कम समय होता है आपको संभलने के लिए।
जो मिलता है। जिस प्रकार से और फसलें होती है वो कई तीन महीनों की होती है, चार महीनों की होती है, कुछ साढ़े चार महीनों की होती है, तो अपने पास समय होता है कि उसके अंदर कोई रोग लग गया है, कीट लग गया है, तो उसके अंदर अपन स्प्रे निकाल के या किसी प्रकार का कोई न्यूट्रिएंट की कमी है तो उसके अंदर खाद डाल के अपन उसको बचा सकते हैं या उसको वापस से रिकवर कर सकते हैं। परंतु मूंग की जो फसल है वो बहुत कम समय की होती है और अपने को बहुत ही कम टाइम मिलता है। अगर कोई गलती होती है या कोई रोग लग जाता है तो अपन अपने पास बहुत कम समय होता है उसको बचाव करने के लिए। तो मूंग की फसल में जो बीज सिलेक्शन है वो बहुत ही ज़रूरी है और बहुत ही अहम होता है। तो इसके अंदर आप जो येलो मोजेक वायरस आता है उसके एक प्रकार से प्रतिरोधी दो किस्में होती है उसका चुनाव कर सकते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ, आप अपने यहाँ पर I P M दो सौ पाँच विराट का यूज़ कर सकते हैं या फिर I P M दो सौ उनचालीस सम्राट इस्तेमाल कर सकते हैं, I P M चार सौ दस शिखा यूज़ कर सकते हैं। तो ये फसलें होती हैं तो वो येलो मोजेक पर जो वायरस होता है उसके प्रति प्रतिरोधी है। इसी के साथ इसके अंदर प्रोडक्शन भी अच्छा देखने को मिलता है और ये लगभग सभी प्रकार की मिट्टी के लिए जो मौसम होता है उसके लिए सूटेबल है। तो आप किसी प्रकार के जो अपने यहाँ पर जो agriculture इंस्टीट्यूट है या फिर के वी के होते हैं या फिर जो बीज निगम संस्थाएँ होती है तो वहाँ से आप इनको प्राप्त कर सकते हैं। तो साथियों अब बात करते हैं कि मूंग की फसल के लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी होती है। साथियों मूंग की फसल के लिए बुआई करने के लिए आप सभी प्रकार की मिट्टी में मूंग की बुआई कर सकते हैं, परंतु विशेष ध्यान रखना ये होता है कि मूंग की अगर बुआई कर रहे हैं तो उसके अंदर अच्छा जल निकास होना ज़रूरी है। आपके यहाँ पर खेत के अंदर जो मिट्टी है उसके अंदर अच्छा जल निकास है तो चाहे वो भुरभुरी मिट्टी हो, रेतीली मिट्टी हो या दोमट बलुई मिट्टी हो या फिर चिकनी मिट्टी हो, काली मिट्टी हो, तो सभी प्रकार की मिट्टी के अंदर आप मूंग की बुआई कर सकते हैं। बस ज़रूरी ये है कि उस भूमि के अंदर अच्छा जल निकास होना ज़रूरी है। अगर कम जल निकास वाली मिट्टी है तो उसके अंदर जो पानी है वो ठहर जाता, तो आप ध्यान रखिए कि उसके अंदर जो बेड विधि होती है उसके माध्यम से अपने यहाँ पर खेती करें, ताकि आपको जो जल निकास है वो नालियों के माध्यम से होता रहे और आपकी जो मूंग की फसल है उसके अंदर जो फंगस जनित जो बीमारियाँ होती है वो ना लगे और अपने यहाँ पर मूंग का अच्छा प्रोडक्शन प्राप्त किया जा सके। और अब बात करते हैं अपन भूमि तैयार किस प्रकार से करें। साथियों मूंग की फसल के लिए अपन ने बात की है कि किस समय की करना चाहिए, बीज का चुनाव कौन सा करना चाहिए और मिट्टी कौन सी उपयुक्त रहती है। तो अब अपन बात करते हैं कि अगर अपन मूंग की बुआई कर रहे हैं तो भूमि तैयार किस प्रकार से की जानी चाहिए। साथियों इस समय मार्च चल रहा है और लगभग सरसों की कटाई हो रही है, कई जगह पर हो चुकी है। तो इस समय अपने पास समय है अप्रैल आने तक, तो 10 से जो 15 दिन का जो समय अपने पास मिल रहा है तो उस समय अपन सरसों की फसल कटाई करने के बाद उसके अंदर गहरी जुताई कर सकते हैं। और गहरी जुताई करने के बाद उसके अंदर जो हैरा लगाते हैं वो लगाकर उसके अंदर आप पाटे से भूमि को समतल कर सकते हैं। या फिर अपने यहाँ पर अगर गहरी जुताई कर रहे हैं तो उसके ऊपर आप रोटोवेटर के माध्यम से आप भूमि को उथल सकते हैं। और अगर रोटोवेटर के माध्यम से भूमि को तैयार करते हैं तो आपको पाटा लगाने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि रोटोवेटर लगाते हैं तो पाटा ऑटोमेटिकली लग जाता है। तो पाटा लगने के बाद आप अपने यहाँ पर अच्छी प्रकार से सिंचाई करें और सिंचाई करने के बाद उसके ऊपर आप मूंग की बुआई जो अपने कल्टीवेटर आता है, कल्टी आती है, उसके माध्यम से जो हल आते हैं उसके माध्यम से आप बुआई कर दें। और अगर आपने गेहूं की कटाई की है, मतलब गेहूं की कटाई का मतलब हो गया मार्च लास्ट के अंदर आपने गेहूं की कटाई की है और उसके उस भूमि के ऊपर आप मूंग लगाना चाहते हैं तो आपके पास समय नहीं है। अगर आप उसके अंदर लेट करेंगे तो आपकी मूंग की फसल जो सत्तर से पचहत्तर दिन की है वो पहली बारिश की चपेट में आ जाएगी, तो आपको नुकसान देखने को मिल सकता है। तो आप उसके अंदर गेहूं की कटाई करने के तुरंत बाद सिंचाई करके उसके अंदर सीधा मूंग की बुआई कर दें। ना किसी प्रकार का आपको हैरो लगाना है, ना किसी प्रकार का आपको पुलाव लगाना, आपको, आपको डायरेक्ट उसके अंदर सिंचाई करनी है और डायरेक्ट मूंग की बुआई आपको कर देनी है। इससे एक फ़ायदा क्या होगा, एक तो आपको खरपतवार कम देखने को मिलेगा, क्योंकि जो गेहूं का जो भूसा है, जो कचरा है, वही एक प्रकार से मल्च का कार्य करेगा। और एक इससे क्या होगा, आपका समय बच जाएगा और प्रोडक्शन में ज़्यादा फर्क नहीं आएगा। हो सकता है थोड़ा बहुत एक दो क्विंटल प्रति एकड़ का फ़र्क आ सकता है, प्रोडक्शन में ज़्यादा फर्क नहीं आएगा। और एक आप समय पर मूंग की कटाई करके और जो भी प्रोडक्शन हो रहा है, उत्पादन हो रहा है, उसको आप सुरक्षित कर सकते हैं। जो पहली बारिश होती है उससे आप उसको बचा सकते हैं। तो साथियों, इस प्रकार से आप अपने यहाँ पर मिट्टी तैयार कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि बेसल डोज आपको कौन सी इस्तेमाल करनी है, कौन सी खाद आपको शुरुआत के अंदर डालनी होती है। साथियों, मूंग की फसल बहुत ही कम समय की फसल है, तो इसके अंदर आप अगर जो जैविक खाद, गोबरी खाद का इस्तेमाल करेंगे या फिर बिना सड़ी गली गोबरी खाद का इस्तेमाल करेंगे तो इसके अंदर दीमक की समस्या या फिर अन्य प्रकार के रोग लगने की संभावनाएं होती है। तो आप प्रयास करें कि जो भी आप खाद डाल रहे हैं तो जो आप रबी की फसलें लगा रहे हैं उससे पहले डालें, ताकि उसका प्रभाव इस फसल में भी देखने को मिलेगा। क्योंकि बहुत कम समय की फसल है, इसके अंदर अगर आप किसी प्रकार का गोबरी खाद या इस प्रकार की खाद डालते हैं तो आपको बहुत कम समय मिलेगा उस खाद को सड़ने और गलने के लिए, और फिर उसके बाद जो उस खाद का इफेक्ट है, प्रभाव है, वो फसल पर दिखने को मिलेगा। तो आप प्रयास करें कि इस समय गोबर की खाद ना डालकर आप खरीफ के मौसम में डालें। तो इस समय आप अगर मूंग की बुआई कर रहे हैं तो बेसल डोज में आप SSP single super phosphate लगभग 50 किलोग्राम प्रति एकड़ इस्तेमाल कर सकते हैं। जो सल्फर बेंटोनाइट 90% आता है वो लगभग 10 से 15 किलोग्राम प्रति एकड़ आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं बेसल डोज के अंदर। इसी के साथ आप डीएपी इस्तेमाल कर सकते हैं 10 किलोग्राम प्रति एकड़। कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट अगर इस्तेमाल करना चाहते हैं, क्योंकि कम समय की फसल है, इसको न्यूट्रिएंट भी ज़्यादा चाहिए और जल्दी बढ़वार के लिए उसको खुराक चाहिए, तो आप अपने यहाँ पर माइक्रो न्यूट्रिएंट के अंदर सागरिका दानेदार जो आती है उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और अगर आप सागरिका दानेदार या सल्फर बेंटोनाइट का इस्तेमाल करते हैं तो बीज दर जो अपन ले रहे हैं लगभग 10 से 12-13 किलो जो अपन इस्तेमाल कर रहे हैं प्रति एकड़।
बेसल डोज के बाद बात आती है बीजोपचार की। आप मूंग का अगर बीज लगा रहे हैं तो उसका बीजोपचार, बीज शोधन बहुत ही ज़रूरी है। बीजोपचार की अगर बात करें तो आप अपने यहाँ पर फंगीसाइड और कीटनाशक का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर फंगीसाइड की बात करें तो आप कार्बेंडाजिम मेनकोजेब का जो मिक्सचर आता है या फिर सिंगल अकेला जो कार्बेंडाजिम आता है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दो ग्राम प्रति किलो बीज के हिसाब से आपको यूज करना है और उसके बाद अच्छी तरह हाथों से उसको रगड़ रगड़ के बीजों के ऊपर लगाना है। थोड़ी देर उसको, या फिर अगर लग नहीं रहा तो हल्का आप थोड़ा सा पानी ले सकते हैं, पानी के छींटे मार के फिर उसके बाद बीजों के ऊपर अच्छी तरह आपको लगाना है, लेप करना है। फिर उसके बाद उसको दो घंटे तीन घंटे आपको छाया के अंदर सुखा देना है। और फिर उसके बाद बारी आती है कीटनाशक की। तो अपने यहाँ पर आप थाइमाथोक्सम जो तीस परसेंट आता है तो उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। अपने यहाँ पर एक एम एल प्रति किलो बीज के हिसाब से अपने बीजों के ऊपर। अगर आपके यहाँ पर दीमक की समस्या या फिर किसी प्रकार कीट की समस्या ज़्यादा है तो आप उसकी मात्रा दो एम एल प्रति किलो बीज इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको उसी थाइमाथोक्सम को आपको बीजों के ऊपर अच्छी तरह लगाना है, लेप करना है, फिर उसके बाद वही आपको दो घंटे उसको सुखाना है और अच्छी तरह सूखने के बाद आपको बीजों की बुआई कर देनी है। अब बात करते हैं साथियों मूंग की फसल के अंदर सिंचाई और स्प्रे की, किस समय आपको सिंचाई करनी है और कौन सा कौन सा स्प्रे आपको अपनी फसल के अंदर निकालना है। तो साथियों अगर सिंचाई की बात करें तो आप जो पहली सिंचाई कर रहे हैं वो आपके मूंग के पौधे के आठ से दस पत्ते होने के बाद ही करें। अगर आप पहली सिंचाई कर देते तो आपकी फसल में जो येलो मोजेक वायरस आता है तो उसकी संभावना ही बढ़ जाती है। इसी के साथ शुरुआती सिंचाई में आपके जो मूंग के पौधे हैं उसके कटने की, विल्ट की या तो सड़न की समस्या होती है वो ज़्यादा देखने को मिल सकती है। तो आप पहली सिंचाई आपके मूंग के पौधे के आठ से दस पत्ते होने के बाद ही करें। और अब बात करते हैं शुरुआती स्प्रे की। साथियों शुरुआती स्प्रे की अगर बात करें तो आप अपनी फसल के अंदर शुरुआत के अंदर जो कटने की समस्या आती है या विल्ट की समस्या आती है उसके बचाव के लिए अपने यहाँ पर जो सल्फर आता है अस्सी परसेंट डब्ल्यू जी के अंदर, उसके साथ आप हेक्साकोनाजोल मिक्स करके उसके बाद अपनी फसलों के अंदर छिड़काव के माध्यम से अपने यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो आपको जो कटने की समस्या है वो नहीं देखने को मिलेगी। इसी प्रकार से आपकी भूमि के अंदर जो फंगस है वो भी एक प्रकार से ख़त्म हो जाएगी, तो उसका इस्तेमाल आप अपने यहाँ पर कर सकते हैं। अगर सल्फर की बात करें तो आप चार किलोग्राम प्रति एकड़ या हेक्साकोनाजोल की बात करें तो आप एक लीटर प्रति एकड़ आपको इस्तेमाल अपनी फसल के अंदर करना है, आपको मिक्स करना है। फिर उसके बाद सिंचाई के साथ या फिर सामान्य मिट्टी के अंदर आपको मिलाकर उसको छिड़काव कर देना है। साथियों अब बात करते हैं उसके अंदर सेकंड स्प्रे की। तो आप सेकंड स्प्रे अपने यहाँ पर कीट कीटनाशक का करें, क्योंकि आपकी जो फसल होती है मूंग की वो ए, अकेली होती है, चारों तरफ किसी प्रकार की कोई हरियाली नहीं है, क्योंकि सारी फसलें कट चुकी है। तो एक प्रकार से कीटों के लिए एक आकर्षक हो सकती है, आकर्षण हो सकती है वो फसल। तो आपकी फसल के अंदर बहुत सारे कीट लगेंगे, बहुत सारे रोग लगेंगे, तो आपको उससे स्प्रे के माध्यम से बचाना है। तो एक प्रकार से उस समय विपरीत मौसम है, टेम्परेचर बढ़ रहा होता है, तो आप अगर स्प्रे करते हैं, जो भी अगर अच्छे से अच्छे इंसेक्टिसाइड, अच्छे से अच्छे फंगीसाइड का इस्तेमाल करते हैं तो वो भी उस पर प्रभाव कम करेंगे, क्योंकि उस समय टेम्परेचर है वो ज़्यादा होता है, पर्यावरण है वो अनुकूल नहीं होता, तो उस समय अगर स्प्रे करते हैं तो वो कम समय तक ही काम करेंगे। तो आपको ज़्यादा स्प्रे करने हैं। इसके साथ ही स्प्रे की जो आप दवाई ले रहे हैं, जो साल्ट ले रहे हैं, उसकी मात्रा को आपको बदल बदल के इस्तेमाल करना है। अगर पहले इंसेक्टिसाइड की बात करें तो आप शुरुआत के अंदर इमिडाक्लोप्रिड का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर मात्रा की बात करें तो आप 15 से 20 एम एल प्रति जो लीटर का टैंक, 15 से 20 एम एल प्रति 15 लीटर का जो टैंक होता है उसके अंदर आपको घोलना है और उसके बाद आपकी फसल के अंदर आपको शुरुआती स्प्रे निकाल देना। दूसरे स्प्रे की बात करें तो आप एसीटाम्यूरिट ले सकते हैं और अगर बात करें थर्ड स्प्रे की तो आप थाइमोथोक्सम भी ले सकते हैं। तो इस प्रकार के जो रस चूसक कीड़े हैं या फिर वाइट फ्लाई है, तो इस प्रकार के कीटों से बचाव करने के लिए आप रस चूसक कीटों के लिए जो इंसेक्टिसाइड आते हैं तो उसका इस्तेमाल अपने यहाँ पर करते रहना है आपको अपनी फसल के अंदर। आप फिप्रोल ले सकते हैं, तो इमिडाक्लोप्रिड के साथ भी आता है चालीस चालीस परसेंट की फॉर्म में। आप फिप्रोल जो साठ परसेंट आता है तो उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो आप इस प्रकार के रस चूसक कीटों के लिए जो इंसेक्टिसाइड आते हैं उसका इस्तेमाल आपको अपनी फसल के अंदर लगातार करना है। हर पंद्रह दिन के बाद अलग-अलग प्रकार से जो साल्ट आते हैं उसको बदल बदल के आपको इस्तेमाल करना है आपकी फसल के अंदर। इसी के साथ अगर बात करें फंगीसाइड की, तो फंगीसाइड में शुरुआती अगर स्प्रे की बात करें एक या दो स्प्रे, तो वो आप कार्बेंडाजिम और मैनकोजेब वाले जो मिक्सचर आते हैं उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आपको जब आपकी फसल 30 से 40 दिन की हो जाए तो आपको ए, काले धब्बे आपके पत्तों पर दिखने लग जाए या हल्का पीलापन आपको दिख रहा है तो आप एजोक्सीस्ट्रोबिन और टेबुकोनाजोल का जो मिक्सचर आता है फंगीसाइड के अंदर तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जड़ों के अंदर किसी प्रकार की कोई फंगस जनित बीमारी आपको दिख रही है तो आप अपने यहाँ पर जो टेबुकोनाजोल आता है उसका इस्तेमाल सिंचाई के साथ भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आपकी फसल के अंदर आपको सिंचाई करनी है, स्प्रे निकालने हैं और आपकी फसल को बचाना है प्रत्येक प्रकार से फंगस जनित बीमारियों से, कीट जनित बीमारियों से आपकी फसल को बचाना है। अगर आप समय पर स्प्रे करते तो आपकी फसल के अंदर किसी प्रकार का कोई येलो मोज़ेक वायरस देखने को नहीं मिलेगा। तो साथियों इस प्रकार से आपको अपनी फसल जो मूंग की फसल है उसको अच्छी प्रकार से सक्सेस करना है और अच्छा उत्पादन उससे प्राप्त करना है। तो साथियों ये जानकारी किस प्रकार की लगी हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद साथियों।